आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक ऐसे प्रोजेक्ट के बारे में बताने लगा हूं जिसका फ़ायदा उठा के हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी के कई लोगों ने लाखों डॉलर कमाए। मैं इस वीडियो के अंदर उस प्रोजेक्ट के विन्स दिखाऊंगा, उस प्रोजेक्ट को डिटेल में डिस्कस करूंगा और फिर हम ये देखेंगे कि भैया क्या इस प्रोजेक्ट का अभी भी फ़ायदा उठाया जा सकता है या नहीं। तो अगर आप तैयार हैं तो सांसें थाम लेनी है, पोजीशंस बना लेनी है, We're gonna make some money। भाई कुछ अर्से पहले मैंने अपने Instagram चैनल के ऊपर एक प्रोजेक्ट के बारे में रील बनाई जिसकी एक एनएफटी कलेक्शन आने लगी थी। उस प्रोजेक्ट का नाम था इंटैंगल। वीडियो के अंदर मैंने ये बताया कि भैया इनके डिस्कॉर्ड के अंदर और इनके Twitter पे मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ हो रही हैं जिनके अंदर अगर आपने पार्टिसिपेट किया तो आपको इनकी एनएफटी कलेक्शन में से एक एनएफटी या दो एनएफटी या जितनी भी एनएफटीज आपको चाहिए वो मिल सकती हैं। अक्लमंद लोगों ने फौरन जाके उन एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट किया और जब इनकी एनएफटी कलेक्शन लॉन्च हुई तो वो पंद्रह हजार डॉलर के प्रॉफिट तक गई। ठीक है, तो चालीस पैंतालीस लाख रुपए बैठे बैठे पाकिस्तानी कम्युनिटी के लड़के लड़कियों ने एक ही दिन में कमा लिए। उसके बाद मैंने फिर एक वीडियो बनाई अपने Instagram पे जिसमें मैंने बताया कि भाई एनएफटी कलेक्शन आ गई है, बट अब इंटैंगल का एक कॉइन एनजीएल नाम का एक कॉइन आने लगा है और अगर आपको इस कॉइन की एलोकेशन चाहिए तो भाई इनके डिस्कॉर्ड में, इनके Twitter में फिर एक्टिविटीज हो रही हैं, उनके अंदर पार्टिसिपेट कर लें because ये कॉइन बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा। अक्लमंद लोगों ने फिर वही किया, फौरन गए, मेरी बात सुनी, मेरी डायरेक्शंस को फॉलो किया, Twitter पे गए, डिस्कॉर्ड में गए, एलोकेशन उठाई और जब ये कॉइन लॉन्च हुआ है तो ये सीधा दो डॉलर के ऊपर गया। दो डॉलर के ऊपर जब ये गया है तो हमारी कम्युनिटी के कई लोगों ने हजारों लाखों रुपए के अंदर जो है प्रॉफिट बनाया। स्क्रीन पर आपको थोड़े बहुत विन्स मैं दिखाता हूं। किसी ने चार हजार कॉइन्स बनाए, किसी ने बारह हजार कॉइन्स लिए, किसी ने चौबीस हजार कॉइन्स लिए। इसमें लड़के लड़कियां दोनों शामिल थे, हमारी कम्युनिटी के बहुत सारे लोग थे और ये सारे लोग आपके मेरे जैसे ही हैं जिनके पास वही सारे वसाइल हैं जो हम सबके पास हैं। इंटरनेट है, फ़ोन है, कंप्यूटर है और अल्लाह का दिया हुआ दिमाग है। अब यहाँ पे दो चीज़ें जो है ना गौर करने वाली हैं। पहली चीज़ तो ये कि जब भी मैं कोई वीडियो बनाता हूँ जिसके अंदर मैं लोगों को बोलता हूँ कि भाई कोई सर्टेन चीज़ आ रही है उसके अंदर जाके आप पार्टिसिपेट करें, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल पारम की मैंने वीडियो बनाई, ग्रास की मैंने वीडियो बनाई, ब्लड लूप की मैंने वीडियो बनाई, तो बहुत सारे लोग इसको फॉलो तो करते हैं मगर ज़्यादातर लोगों का ना एक कॉन्सेप्ट होता है कि यार बेवकूफ़ बना रहा है, ठीक है, आपकी वीडियो से हमें कभी कोई फ़ायदा नहीं हुआ, आपकी वीडियो के अंदर पैसे कमाने की बातें तो होती हैं बट हमने तो एक डॉलर भी नहीं कमाया। भाई अगर किसी ने कोई एक डॉलर नहीं कमाया तो ये जो सारे विन्स इस वक्त आप मेरे स्क्रीन पर देख रहे हैं ये लोग कौन है? मैं तो नहीं हूं, ये इस कम्युनिटी के ही लोग हैं। तो पहली चीज तो ये है कि भाई देखें, मेरी कोशिश होती है कि मैं आपके पास ज्यादा से ज्यादा अच्छे और आसान प्रोजेक्ट्स लेकर आऊं। अब उसमें कोई एक प्रोजेक्ट अगर गलत हो जाता है या उस प्रोजेक्ट की तरफ से कोई भंड हो जाता है, जैसे कि venom airdrop का हुआ है, तो भाई वो मेरी गलती तो नहीं है, मगर मेरी कोशिश ये होती है कि मैं आपको अच्छे से अच्छे प्रोजेक्ट्स दूं। दूसरी चीज ये है कि भाई ये जो इंटैंगल है, एनजीएल टोकन जो है, हमारी कम्युनिटी के बहुत सारे लोगों ने इसको होल्ड किया हुआ है और उनका सवाल ये है कि भाई आगे क्या होगा और एनजीएल के फ्यूचर के अंदर हम क्या क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इसकी प्राइस तीन डॉलर, चार डॉलर, पांच डॉलर तक जाएगी। तो अब हम देखते हैं कि एनजीएल का क्या सीन है। देखिए भाई, इंटैंगल जो है ना, ये एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है, यानी कि ये इस तरीके का एक प्लेटफॉर्म बना रहा है कि वेब थ्री के अंदर जो डेवलपर्स होते हैं वो इनका प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करके डिफरेंट चीजें बना सकते हैं। और इस तरीके के जो प्रोजेक्ट्स हैं जिनकी टक्कर में इंटैंगल अपने एनजीएल टोकन के साथ खड़ा हो रहा है, वो इस वक्त मार्केट में बिलियंस ऑफ डॉलर के मार्केट कैप्स के ऊपर खड़े हुए हैं। तो अगर आप कंपैरिजन करें कि जो चीज ये बनाना चाह रहे हैं इंटैंगल वाले वर्सेस जो चीज मार्केट के अंदर कंपटीशन बना रहा है या बनाने की कोशिश कर रहा है, तो यहाँ पे ग्रोथ के चांसेस जो हैं वो बहुत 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 ज्यादा हैं। जितने भी लोग क्रिप्टो को समझते हैं और ट्रेडिंग माइंडसेट को समझते हैं उनको ये पता होगा कि भैया क्रिप्टो के अंदर सारी गेम होती है मार्केट कैप्स की। अगर कोई भी एक प्रोजेक्ट है जिसका market cap billions of dollar के अंदर है तो उसके अंदर ग्रोथ के और प्रॉफिट के चांसेस कम होते हैं। मगर कोई भी ऐसा प्रोजेक्ट है जो कि अच्छा परफॉर्म कर रहा है, उसका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा है बट उसका मार्केट कैप छोटा है, तो वहां पे एक्सेस जो होते हैं ना उनके चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। मेरी वीडियो को देखकर जितने भी लोगों ने एनजीएल की प्राइवेट सेल में हिस्सा लिया वो ऑलरेडी थर्टी फोर्टी एक्स के ऊपर बैठे हुए हैं, यानी कि तीस चालीस गुना प्रॉफिट पे बैठे हुए हैं। बट यहां से भी एनजीएल के पास बहुत पोटेंशियल है कि ये एटलीस्ट ट्वेंटी थर्टी एक्स करेगा। तो ये चीज एज ए ट्रेडर सबसे पहले आपको देखनी है एनजीएल के बारे में। दूसरी चीज ये है कि भैया इनकी जो एनएफटीज थी वो एनएफटीज 97% इस वक्त स्टेक हुई हुई हैं, जो कि एक बहुत बहुत बड़ा साइन है अगर आप एनएफटी मार्केट को समझते हैं। एनएफटी स्टेक क्यों हुई हुई हैं? वो इसलिए भैया क्योंकि इंटैंगल वालों ने अपने एनएफटी होल्डर्स को फायदा पहुंचाने के लिए ये बोला है कि अगर आपकी एनएफटी स्टेक रहती हैं तो हमारे इस इकोसिस्टम के अंदर, चूंकि हम एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट हैं, तो हमारे अंदर बहुत सारे इंक्यूबेटेड प्रोजेक्ट्स होंगे, उन सारे प्रोजेक्ट्स के एयर ड्रॉप्स भी एनएफटी होल्डर्स को मिलेंगे। तो जिन जिन के पास एनएफटीज हैं, जिन्होंने बेची नहीं है, जिन्होंने स्टेक की हुई है, उनको फ्यूचर के अंदर अलग अलग किस्म के एयर ड्रॉप्स मिलेंगे, विच मींस फ्री मनी। और अगर आपको ये समझना है कि एनएफटी के एयर ड्रॉप्स किस तरीके के होते हैं, तो भैया अभी मैंने पिछली वीडियो ई एन ए इथीना नाम के एक प्रोजेक्ट के ऊपर बनाई थी। स्किट्सो पोस्टर नामी एक एनएफटी मैंने होल्ड की हुई थी, जिसके ऊपर मुझे ई एन ए का एयर ड्रॉप मिला है तीन हजार डॉलर। तीन हजार डॉलर फ्री में मेरे वॉलेट के अंदर आ गए, जस्ट बिकॉज मैंने एक एनएफटी होल्ड की हुई थी। तो एनएफटी होल्ड करके एयर ड्रॉप्स लेने की जो कैपेबिलिटी है ना इस स्पेस के अंदर, उसको आप अंडरमाइन मत करिएगा। उसके बाद भैया तीसरी चीज ये है, एनजीएल का जो रोड मैप है उसके अंदर अभी इनका मेन नेट लॉन्च होना है और उसके अंदर इन्होंने स्टेकिंग का ऑप्शन रखा हुआ है कि भाई आपके पास अगर एनजीएल टोकन्स हैं तो उसको आप स्टेक कर दें, जिसके अगेंस्ट आपको सर्टेन किस्म के रिवॉर्ड्स मिलेंगे। अगर आप क्रिप्टो की स्पेस को समझते हैं तो भैया आपको ये भी समझ आएगा कि किसी भी कॉइन की अगर बहुत बड़ी सप्लाई लॉक हुई हुई होती है या स्टेक हुई हुई होती है तो उसकी प्राइस के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर बनता है और प्राइस ऑब्वियसली ऊपर जाती है, जो कि ट्रेडर्स के लिए गनीमत होता है। अच्छा, चौथी चीज़ ये है कि जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है, तो इन्होंने इंटैंगल लैब्स के नाम से एक इनक्यूबेटर बनाया जिसके अंदर ये दूसरे प्रोजेक्ट्स को बिल्ड करके लॉन्च कर रहे हैं। और अभी सबसे पहला जो इनका प्रोजेक्ट आने लगा है वो बोरपा नामी एक मीम टोकन है। अब आपको अगर क्रिप्टो स्पेस का पता है तो आजकल आपने देखा होगा कि मीम कॉइन्स जो हैं वो लाखों करोड़ों रुपए प्रॉफिट के अंदर लोगों को बना के दे रहे हैं, रातों रात लोग अमीर हो रहे हैं। और चूंकि ये इनकी इंक्यूबेटर में से निकल रहा है तो ये मीम टोकन या ये मीम कॉइन जो है वो काफी ज्यादा सॉलिड होगा। और इनके जो एनएफटी होल्डर्स हैं उनको बोरपा टोकन फ्री में airdrop होगा। तो अब आप समझ लें कि इनके इकोसिस्टम में होने का सबको कितना फायदा है। पांचवी चीज है भैया नैरेटिव। मैं पिछली वीडियोस में भी आपको बता चुका हूं कि क्रिप्टो के हर साइकिल के अंदर नैरेटिव्स का बहुत बड़ा प्ले होता है और इस वक्त जो हॉट नैरेटिव चल रहा है वो चल रहा है गेमफाई, डीपिन, आरडब्ल्यूए और एआई। और भैया एनजीएल का जो इकोसिस्टम है उसके अंदर ये चारों चीजें इन्होंने बड़ी स्मार्टली इंटीग्रेट की हुई हैं। तो इस नैरेटिव के अंदर जितने भी कॉइन्स ऊपर जाएंगे उसके अंदर मेरे हिसाब से एनजीएल भी जरूर जाएगा। उसके बाद भैया हम बात करते हैं अनलॉकिंग की। मैंने पिछली एक वीडियो के अंदर आप लोगों को ये भी बताया था कि भाई किसी भी टोकन की अगर सप्लाई लॉक हुई हुई होती है और उनकी टीम और उनके इन्वेस्टर्स की जो सप्लाई है वो फंसी हुई होती है या लॉक हुई हुई होती है तो उस टोकन के अंदर डंप्स आने के चांसेस बहुत कम होते हैं। अब एनजीएल के जो इन्वेस्टर्स हैं, जो सीड इन्वेस्टर्स हैं या इसकी जो टीम है, उनके जो टोकन्स हैं यानी कि उनको जो पेमेंट मिलेगी वो इनके टोकन्स के अंदर ही मिलेगी, बट उसके जो लॉक्स हैं वो दो साल तक चल रहे हैं और वो इतने स्मार्टली इन्होंने स्प्रेड आउट किए हुए हैं कि जब भी इन लोगों को टोकन्स मिलेंगे और टीम का या इन्वेस्टर का कोई भी बंदा जब टोकन्स को बेचेगा तो चार्ट के अंदर बड़े बड़े डंप्स नहीं आएंगे। इस चीज को टोकनॉमिक्स कहते हैं और एनजीएल के टोकनॉमिक्स इस वक्त बहुत स्मार्टली लेआउट हुए हुए हैं, जो कि मेरे हिसाब से एक बहुत बहुत पॉजिटिव और ग्रीन फ्लैग है। And last but not the least, partnerships. किसी भी प्रोजेक्ट के बड़ा होने के अंदर उनकी पार्टनरशिप्स और कोलैबोरेशंस का बहुत बड़ा हाथ होता है। इस वक्त स्क्रीन के ऊपर आप कुछ इनकी पार्टनरशिप्स देख रहे होंगे और मैं आपको बता दूं कि अगर आप क्रिप्टो को समझते हैं तो आपको ये समझ आ जानी चाहिए कि ये पार्टनरशिप्स बहुत बहुत स्ट्रांग हैं। ये स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप्स हैं जिसकी वजह से ऑब्वियसली एनजीएल के ऊपर ना सिर्फ बहुत ज़्यादा अटेंशन आएगी बल्कि इनकी परफॉर्मेंस के अंदर भी इन पार्टनरशिप्स का बहुत बहुत पॉजिटिव हाथ होगा। अब ये सारी बातें जब आपके सामने आ गई हैं तो आपको ये बात समझ आ जानी चाहिए कि जितने लोगों ने इस कॉइन से, एनजीएल से, इस प्रोजेक्ट से, इंटैंगल से पैसे बनाए वो अभी और बहुत सारे पैसे बनाएंगे और अभी भी इस प्रोजेक्ट के अंदर बहुत ज़्यादा कैपेसिटी है ग्रो करने की। ऑब्वियसली यहाँ पे बैग होल्डर बायस बहुत है। मैं चूंकि एक बहुत अर्ली इन्वेस्टर हूँ एनजीएल के अंदर तो मेरे पास एक बहुत बड़ा बैग है and obviously I want Entangle to perform well. But जितने लोगों को इसके बारे में नहीं पता है या जितने लोगों को इसके बारे में सवाल है कि भाई एनजीएल क्या है या इतने सारे पैसे इन पाकिस्तानियों ने कैसे बना लिए या ये लोग इस प्रोजेक्ट के अंदर क्यों हैं, I hope कि ये वीडियो आपके लिए उन सारे सवालों के जवाब दे दे। कोई और अगर आपके पास सवाल है तो let me know in the comment section. अगली एपिसोड तक के लिए इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।